नमस्कार आप देख रहे हैं खबरे अभी तक और मैं हूँ आपके साथ नहीं हाँ वालिया नाराइन भविश्यवानी में आप सभी का स्वागत है उस्टूडियो में हमारे से मौजूद हैं डॉक्टर नाराइन आचारे जी तो दोस्तों जो भी आपके सवाल है जो भी आप उपाय जानना चाहते हैं अपनी समस्याओं से जुड़े हुए नाराइन जी उन सभी का समधान करेंगे नाराइन जी आज सबसे पहले बात करेंगे एक बहुत ही कॉमन चीज़ की बात करेंगे नजर की कई लोग ऐसे होते हैं उनकी काम नहीं चल रहे हैं, नजर लग गई है, घर में सुख सम्रिधी नहीं है, बरकत नहीं हो रही है, तो क्या सिर्फ सुन्दर लोगों को नजर लगती है, बच्चों को नजर लगती है, या जो नजर लगती है, उसके क्या कुछ उपाए है, वो आपसे जानना चाहेंगे. नमोना रहें जी दोस्तों, दोस्तों नजर की बात यदी करें तो नजर किसी भी इनसान को लग सकती है, एक सामान ने इनसान को लग सकती है, और एक बहुत सुन्दर इनसान को शायद ना लगे, नजर किसी को भी लग सकती है, नजर के लिए कुंडली में कुछ ग्रह कमजोर ह जिसके गन कमजोर होंगे उस इनसान को नजर लगती है अब नजर आपका व्यावसाई को भी लग सकती है नजर आपके बिजनस को आपकी हैल्थ को आपकी सुन्दरता को आपके कपड़ों को नजर किसी भी चीज क्योंकि नजर क्या है दोस्तो जो एक इनसान की अंदर से एक इसी negative energy निकलती है वो negative energy सामने वाले के пост अवी हो जाती है यृदि आपके ग्रह कमजोरर सामने वाले जो bed आई है जो नजर है वो इतनी ज्यादा नगर आटिए वो आपको चीरते हुए अंदर से चली जाती है, दोस्तों आपने सुना होगा कि नजर तो पत्थर को भी फाड़ देती है, यह सही है दोस्तों, मैंने लाइव देखा हुआ यह जी, तो नजर के लिए नहाजी मैं कहूंगा कि नजर जो है वो इनसान को बारंबार लगती है, नजर के लिए जिस इनसान ने अपना उपाय कर लिया, नजर के लिए जिसने अपना पका इलाज करके रख लिया, तो पंडी जी क्या हम यह बात बोल सकते है कि जो नेगिटिविटी है, वो नेगिटिविटी ही एक तरीके से नजर है, जिसे हम कहते हैं कि हमें नजर लग ग और जो भी काम है वो सही नहीं होते हैं तो क्या उपाई किये जाएंगे देवी जी आपका पूरा नाम बताईए मेरा नाम कुस्व मित्तल है मित्तल जी कहां से बात करें कुस्व जी मैं रतिया से बात करेंगी चलिए आप एक से लेकर के दस के बीच में कोई भी नमबर बोलिये कुस्व जी पांच पांच नमबर बहुत अच्छा आपने करना क्या सत्तनारेन भवान का वरत कथा आप अपने घर में शुरू कीजिए नमबर एक नमबर दो आपने क्या करना आपके घर में जब आप जो गेहूं आप पिसवाते हैं आटा चक्की से उसमें कम से कम साथ प्रकार के सो सो ग्राम अनाज जरूर डालिए और सुखे हुए तुलसी के पत्ते साथ पिसाईए अगर ये आटा आपके घर में आप प्रति दिन खाएंगे ये उपाय करके खाएंगे साथ अनाज और तुलसी वाला तो देवी जी घर में सुक्षान्ती रहेगी बरकत मिलेगी घर में प्यार मिलेगा घर के अंदर बहुत ज़्यादा बरकत होगी घर में आपस में सभी सद लाइन पर जूट चुके है रिशब नाराइन भविश्यवानी में आपका बहुत-बहुत स्वागत है अपना सवाल रखिए जी मेरे नाम रिशब है जी मैं आपनी लेख के बारे में जाना करता हूँ जी रिशब जी आप एक से लेके दस के बीचे में कोई नंबर बोलिए जी शिक्स बहुत अच्छा एक कोई भी फ्रूट का नाम बोलिया आप फ्रूट का एपल बहुत अच्छा जी चलिए कल्यानों आपका देखिए अगर आपका विवाहिक जीवन का आपने प्रशन किया है कि शादी कब होगी नारायन जी प्रेम का मसला है तो प्रेम के ओपर तो नारायन जी हसा देव हमेशे चक्छा के है कि शुकर का उपाय करें और जिस orders के आप प्रेम करते हैं वो कन्या डखिए कही ने कहीं मुझे लगता है कि आपने पांच ़ंख बोला और फल में एपल बोला है तो कहीं ने कहीं उसके मन में आपके लिए भाव पोजिटिव हैं लेकिन आप इसके लिए मैनत कीजिए शची शर्दा रखिए माता पिता का आशिरवाद लीजिए और हर शुकरवारा आपने सफेद चीजों का दान छोटे बच्चों को जैसे सफेद र फोन लाइन पर जुड चुके हैं नारायन भविशवानी में बहुत बहुत स्वागत आपका अपना सवाल रखिए और नजर के ही जुड़े आज चीजे हैं जो हम पूछ रहे हैं एक महा उपाय आपको बताएंगे नजर से जुड़ा हुआ जो कि आपके लिए जितनी भी समस्या हैं उन सभी का समाधान करेंगे लेकिन उससे पहले अगले कॉलर विद्या भूशन जुड चुके हैं जी मेरा बेटा शोबित है जी उनका नाम बताईए बेटा जी का जोबित जी क्या जानना चाहेंगे आप उत्र के लिए वह प्रतियोगी परिच्छाओं में बहुत प्रयास कर रहे हैं लेकिन बढ़ा नहीं पा रहे हैं जी आप एक काम कीजी मुझे एक कोई भी एक से लेके सो के बीच में कोई भी नंबर बताईए जरा अठासी जी बहुत अच्छा डवालेट डवल शनी बहुत अच्छा अभी क्या कर रहे हैं कंपिटीशन की त्यारी कर रहे हैं पुत्र आपके पहुंच-पहुंच के रुग जा रहे हैं नाराएं जी चिंता मत कीजिए आपका उनको बहुत अच्छे से push-up कीजिए उपाय के तोर पे आपने क्या करना हर शनीवार उनको बोलिए बेटा जी को या बेटा जी ना करें तो आप कीजिए हनुमान चालिसा रोजाना पड़े और हर शनीवार के दिन शनी मंदिर में जाकर के तेल का दान करें जरूर कल्यान ह होगा हंडड़ प्रशंट कल्यान होगा ऐसा मेरा विश्वास है नमोना राइन चले बहुत बहुत शुक्रिया अपना सवाल रखनी के लिए इसी के साथ अगले कॉलर रिशब फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं रिशब नाराइन भविशेवानी में आपका बहुत- बहुत अच्छा जी रिशब जी आपका पूरा प्रशन कीजिए आप क्या पूछना चाहते हैं आप जी मैं अपनी नोगरी के बारे में जाना चाहता हूं मैं एक से लेके सो के बीच में कोई नंबर बोलिये कोई भी जी एक कोई भी आप रंग का नाम बताईए रंग किसका लर ब्लू ब्लू बहुत अच्छा देखिए आपका प्रेम का योग करें तो मैं अगर आपको सही बताओं तो मुझे लगता है कि आपको प्रेम प्यार के चक्कर से भी बचना चाहिए अभी समय आपके लिए बिल्क डॉइंट प्रशेंट जॉब मिलेगी आप गॉष्ण कि बजाए आप सेंट्र गॉष्ण की जुब की जोफ के लिए अगर आप एफर्स करते हैं उसमें आपको ज़्यादा काम्याभी के चांस बनते हैं उपाय के तोढ़иной कि यह शुकरवार के दिन आपने क्या करना है घा आहाराइन जी नमोना राहें जी हरे उम जी दे बट इन चार रहाए घीशा बताएए प्रशन नाम बताएए पीट का। तो हमेंट ठीजेंखिर अब शोनिनल्य जोनी बहूत अच्छा हैा जी कहां से बात कर रहे हैं आप नाराइन जी सब्सक्राइब आप एक के लिए और उसका वे मेडिकल की भी तैयारी कर रही है एंबीवेस के लिए भी कोचिंग भी लेती है और पड़ती भी है और वो थोड़ा चिड़ा पन है गुसा है उसको उनकी डेटो बर्त बदाईये नाराएं जी आठ तीस अक्टूबर दो हजार तीन अंक बहुत अच्छ लगी हुई है आप बिटिया की नजर उतार दीजिए आपको तीन से पांस दिन के बीच में 100% अफादया मिलेगा नजर जरूर उतार ये दोस्तों आज मैं आपको नजर के उपाई भी बताऊंगा आप पूरा कारियकरम देखिएगा और नजर के यदि आपने ये उपाई क रहे हैं हल्दी वाला दूद उनको रोज पिलाइए और नजर जरूर उतार ये जरूर कल्यान होगा नमो नाराएंजी बहुत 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 शुक्रिया अपना सवाल रखने के लिए तो उमीद करते हैं कि जो भी आपके प्रश्ने हैं जो भी आपकी समझ से आए हैं उनका छमाइशियती है आप सभी कभी सुन फे सुनते हैं कि बहुत सामन्य से कपड़े पहनते हैं गुरु जी हम तो लêm बहुत सुना सुन्दर पहर से बाहर जाते हैं घर आते हैं तो कर दें के नजर है दोश्तों बहुत नजर आपको कहीं बी किसी वाउओ की फीलिग का यह है बड़े प्रेम से हंसते वह जा रहे हैं मार्किट गए घर आते ही जगड़ा शुरू हो गया रसते में जगड़ा शुरू हो गया इसका कारण क्या जो वाउ की फिलिंग आ रहे हैं बड़ा अच्छा कपल जा रहा है ये किसी किसी इनसान में दोस्तों बड़ी नेगटिव एन अगर आपके पास आ रही हैं तो नजर लगना वाजिव सी बात है अगले कॉलर नरेश ओनलाइन पर जुड़ चुके हैं नरेश नाराइन भाविश्यवानी में आपका बहुत-बहुत स्वागत है अपना सवार रखिए अब और नरेश बोल रहा हूं जी नमोन नरेश बताइए यह आप प्छे का नाम बताईए श्रिमान जी बहुट पूछ अच्छा जी डेटो बताईए बालक की जी क्या पूछना चाहेंगे आप इन लिए पहरो के ऑ क्जोगने मैं पोच रहा हूं जी जी आप एक से लेके सो के बीच में कोई भी नंबर बताई है जी आप जित जी बहुत अच्छा जी बहुत अच्छा देखेए इशुर्य कृपा से मुझे पूर्ण विश्वास है आपका बच्चा 100% ठीक होगा आप डॉक्टर से अच्छे से सला लीजिए उसका जो भी आप ट्रीटमेंट दवाई पानी डिसकस कर रहे हैं डॉक्टर से वो करते रहे हैं 100% आपको काम्याभी मिलेगी नंबर एक नंबर दो पैरों की बात आत किसी तरीके से और नहीं तो उसके माता पिता उस कटोरी में चेरा देखेंगे और उस कटोरी सहीत सरसों की तेल की भरी हुई जो कटोरी है वो शनी मंदिर में आप दान कीजिए सच्ची शर्दा से गायों को वजन के बराबर का हरा चारा माता पिता के वजन के बराबर का हर चारा हर शनिवार एक वर्स्तक डालते रहे जरूर कल्यान होगा नरेश जी नमोना रहें जी नरेश जी बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए तो अगली कॉलर असाम से विक्रम फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं विक्रम नारायन भविश्यवानी में बहुत-बह अरे बहुत अच्छी जगा है गवाटी के पास में है ये तो जी जी बताइए क्या जानना चाहेंगे आप गुरुजी मैं अभी क्या करूंट का काम सीख रहा हूं अभी उसमें मुझे लाब रहे क्या है बताइए गुरुजी किस चीज़ का काम सीख रहे हैं अभी आप अच्छा बहुत अच्छा जी आपने करना क्या है एक से लेकर सोक के बीच में कोई भी नंबर बताईए आप एक तो जी गुरुजी पत्चिफ कोई भी फूल का नाम बूलिये फ्लावर नेम गुलाब बहुत अच्छा बहुत अच्छा आप थोड़ा कंसंट्रेट कीजिए मैनत कीजिए कोई गबराने के बात नहीं है थोड़ सा पित्र दोश नजर आ रहा है आपके जो बड़े बुजूर्गें उनकी सेवा कीजिए माता पिता के चरणों में रोज प्रनाम कीजिए घर के जो बड़े बुजूर्गें आपने क्या करना है उनको अपने हाथ से थो तोड़े सी गुड़ खिला दीजिए इस उपाय को करने मातर से आपकी जो एजुकेशन जो चल रही है अकाउंट से रिलेटेड जो आप कोर्स कर रहे हैं या जो भी आपके फ्यूचर की प्लैनिंग है उसमें आपको जुरूर काम्याबी मिलेगी दूसरी बात आपका कैरियर पॉजिटिव साइड जा रहा है बिल्कूल ना गवराएं स्थान प्रिवर्तन के थोड़े योग बन रहे हैं आपके सन 2018-19 के अंदर आपको जुरूर काम्याबी मिलेगी यदि ऐसा होता है तो नमो नारायन जी चुले बहुत बहुत शुक्रिया विक्रम उमीद करते हैं कि आपको अपने सवालों का जवाब मिल गया हो नारायन जी यहाँ पर हम महाउपाय की आज बात कर रहे थे कि दर्शकों को महाउपाय बताएंगे नजर का दोस्तों नजर किसी को भी लग सकती है नजर एक ऐसी चीज है दोस्तो अगर आप इसका समय पे उपाय कर लेते हो तो 101% नजर उतर जाती है दोस्तो और नजर की वज़े से जो बैपार में प्रॉबलम आ रही है जो हैल्थ में आ रही है एजूकेशन में आ रही है बच्चे में तिर्चड़ा पन आ गया है दोस्तो इस नजर को अगर आप उपाय कंप्लीट कर लेंगे तो आपको 100% उपाय से लाब मिलेगा दोस्तो आज आपने क्या करना है मेरा बताया हूँ यह महा उपाय करना है महा उपाय क्या दोस्तो सुनिए नजर का महा उपाय आपने सात मिर्ची लेनी है साबुत लाल डंडी वाल सातों मिर्चों को आप अपने सिर के ऊपर से एंटी क्लोक वाइज गुमाने हैं दोस्तों इस बात को ध्यान रखे जैसे घड़ी चलती है उससे विप्रेत दिशा में यदि आप ये उपाई करेंगे सात बार गुमाने के बाद बिल्कुल किसी से बात ना करें चुप चाप ओ अपने गुरू का मंतर याद करते हुए भगवान को याद करते हुए उन मिर्चों को आपने अगनी में डाल करके जला देना है दोस्तों जैसे दोस्तों तीन दिन आप ये उपाई करेंगे सुबह सुबह या शाम के समय में दोस्तों तो आपकी ये नजर 100% ठीक हो जाएग और पिला बिल्कुल पका हुआ निम्बू येलो कलर का निम्बू को दोस्तों आपने एंटी क्लोक वाइज बिल्कुल उल्टा गुमाना है साथ बार और ऐसे देखते हुए रहना है निम्बू को बार बार ऐसे सामने से गुमाना है और सामने देखना है दोस्तों ऐसे जब कि समय में दोस्तों ये दो उपाए मैंने महाऊपाए बताएं आप कीजिएगा आपको 100% काम याभी मिलेगी एक दिन में एक उपाए करना दोस्तों तो ये महाऊपाएं है आज जो की नजर से जुड़ा हुआ पंडी जी ने बताया है दो महाऊपाएं है जो नजर उतारने के जादा महत्वपूर्ण हैं आपके लिए तो आप इसे जरूर अपना येगा इसे के साथ अगली कॉलर फतेहाबाद से सुमन फोन लाइन पर जुड़ चुकी है सुमन नारायन भविश्यवानी में बहुत-बहुत स्वागत है आपका अपना सवाल रखिए जी सुमन अगर आप सुन पा रही है तो अपना सवाल रखिए नारायन जी बताइए नाम व्याश्णवी व्याश्णवी जी क्या जानना चाहेंगे बिटिया के लिए उसकी डेट वर्थ है इकत्तीस बारां दो हजार इकत्तीस बारां संद दो हजार जी बताइए क्या जानना चाहेंगे बिटिया के लिए उसके ना सुबह पांच बजकर 26 मिनित जी और फत्य बाद हर्याना जी जी देवी जी ये ना क्या करते हैं उसके तो एक शादी के बारे में जाना था एक उसके जीवन साथ ही कैसा होग और रेना किसी दिशा को होगा ये पूछना था जी ऐसा है देवी जी आप एक से लेके सो के बिच में कोई नुमबर बताईए जरा एक से सो तो जी नानमे नाइंटीन नाइंटीन अरे देवी जी अभी आप शादी के बारे में बिल्कुल ना सोचें जल्दवाजी ना करें बच्चे को पढ़ने दीजिए पढ़ाईए अभी आप अभी बहुत छोटी आयू की बच्ची हैं सन 2000 का जनम है देवी जी 17 साल भी पूरे नहीं हुए आपने करना क्या है देवी जी आज आपको एक छोटा सा मैं उपाई भी बता देता हूँ और दूसरी बात मैं यही विलकूल आप विवाह के बारे में ना प्लाइन करें अच्छा रहेगा बच्चे के बविश्य के लिए और तीन साल बाद यदि आप रिस्ते की बात सोचेंगे तो बहुत अच्छे घर का रिस्ता मिलेगा इनको दूसरी बात देवी जी विवाह इनके जनम स्थान के आसप होदी फोन लाइन पर जड़ चुके हैं नारायन भाविश्यवानी में बहुत-बहुत स्वागत है आपका अपना सवाल रखें जी संजय अपना सवाल रखें कि अपना टीवी का वॉल्यूम कम कर लें ताकि आप जो आवाज है वह आप तक सही से पहुंच पाए हलो हाँ नमोना रायन जी संजय जी बताईए अजी मेरी बेटी का बर्त है सोला अगे सुनी सुबाह में जी नाम बताईए बिटिया का संजय जी नाम बताईए बिटिया का जी तो इसी के साथ अगली कॉलर कुरुक्षेत्र से बलजिंदर फोन लाइन पर जूर चुकी है बलजिंदर नारायन भविश्यवानी में बहुत-बहुत स्वागत है आपका अपना सवाल रखिए हलो जी नम नमश्कार नमोना रहें देवी जी तो मेरा नाम बलजिंदर जी मैं कुर्क्षेत्र से हूं जी मेरी मतलब 15 साल की सब्दी जो मतलब मेरे हजबन मेरे सेलक हो चुके है चार मंत पर जी और मैं अपना मतलब अपनी शाथ दी बचाना रहते हैं अपना प्रवार ने तो जी कोई बटाए दीज़ी कि तनी बहुत अच्छा कोई बात ने आप गवरालय नहीं आप एक बात बताई कोई भीपल का नाम बोल यह कोई वी अपन जी अ को अई जी कोई भी घडर बोलि कोई भी रहेत जी एक से दस के बीच में कोई भी नमभर बोलिये देवी बहुत अच्छा एक से दस के बीच में कोई भी नुमबर इस बीच वन से लेकर टैन के बीच में देवी जी आठ चलिए बहुत अच्छा देवी जी ऐसा है देखिए आपके विवाईक जीवन के बात करें तो बिल्कुल अभी थोड़ा नेगेटिव समय चल रहा है आप बिल्कुल परिशान भी लग रहे हैं अभी और समय भी थोड़ा मुझे लग रहा है कि अभी नेगेटिव आपका आपने क्या करना है आपने अपने वजन के बराबर का अनाज गरीबों में बांटिए वजन के बराबर का अनाज ये दिन नहीं बांट सकते तो आपने क्या करना है जितनी आपकी आईउ हो गी है उतने गरीब लोगों को आप खाना खिला देजिए ये उपाए देवी जी श शुक्रे अपना सवाल रखने के लिए अगले कॉलर कि नोर से चग जीवन राम फोन लाइन पर जूड़ चुके हैं नाराइन भविशेवानी में बहुत-बहुत स्वागत है आपका अपना सवाल रखिए जी आवाज सुन पा रहे हैं तो अपना सवाल रखिए तो आपका पूरा नाम बताईए नाराइन जी जग जीवन राम जी कहां से बात कर रहे हैं अभी किनोर से बहुत अच्छा आपके तो एपल बड़े फैमस हैं किनोर के तो कहते हैं हाँ जी जी बताईए क्या जानना चाहेंगे आप अधर में कईया बार एंन्टेव्यु देरां सफन नहीं हो रहा और घर में परिवार बिमार रहते जाण ओरे नाराइन कितने सदस्चे हैं घर में पूरे आप अम तोफ चार है आप एक उपाय कीजिए वारा कि डेयेगा आपको जरूर ला मिलेगा घर में सुक्षंति रहें की बरकत मिलेगी और जो आप इंट्रिवू देने की बात कर रहे हैं कि बार बार इंट्रिवू दे रहे हैं लेकिन सफलता हाथ नहीं लगरी जोग के लिए आपने क्या करना है जब भी आप जाएंगे एक काली मिर्च और थोड़ा गुड़ खा के घर से निकलिएगा आपको जुरूर सफलता मिलेगी से सुनिल कुमार फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं नाराइन भविश्वानी में बहुत-बहुत स्वागत है आपका अपना सवार रखिए अपने करजा बहुत है मतलब जो भी काम करता हूं बैस चला जाता हूं जी नाराइन जी आपका पुरा नाम बताईए आपका सुन से लेके सोग के बिच में कोई नंबर बताईए नाराइन जी 65 बहुत अच्छा बहुत अच्छा शुक्र बहुत अच्छा नाराइन जी आप व्यापार में लगे रहे हैं ट्रेडिंग कीजिये एक स्थान से समान लिया दूसरी जगह बेचा इस पर मैंनत कीजिये थोड़ा कंसंट्रेट कीजिए अच्छे से एक छोटा सा उपाय बताते हैं सत्ते नारेन भगवान का वरत कीजिए हर पुरुनमाशी को हर गुरुवार के दिन आपने मंदिर में जाकर के थोड़ी साब सफाई करक्या नहीं है अपने हाथ से मंदिर की कोई सेवा ले लिजिए मंदिर मे जारू पोचा कीजिए या मंदिर में बगवान की मूर्तियों की सफाई करक्या ये कुछ ने कुछ आप सेवा लिजिए छोटे से ये दो टोटके कीजिए आपको जुरूर नाब मिलेगा और आपका व्यापार बहुत अच्छा चलेगा नमो नाराइन जी चले सोनिल बहुत उपाय बताया गया है नजर का नजर से जुड़ी कोई भी समस्या हो तो आप उस उपाय को अपना सकते हैं दो उपाय आपको बताये गए हैं नाराइन जी बहुत बहुत शुक्रिया हमाई से जुड़ने के लिए तो उम्मीद करते हैं कि नाराइन भविश्यवानी के जरिय जो भी आपकी समस्याएं हैं जो भी आपकी परिशानिया हैं उनका समाधान हो पाया हो क्योंकि रोजाना आद बजे हम आपके साथ जुड़ेंगे और आप हमें कॉल कर सकते हैं अपनी समस्याएं बता सकते हैं और उनका उपाय जान सकते हैं कल फिर इसी समय होंगे हाजिर फि कर दो